नोश्का और फ्रेंज अभी हमार पास ही लोजिटेक का हूम थेटर आया हुआ है इसमें सिर्फ ये थ्री लाइट्स इंडिकेट होती है और कोई भी बटन काम नहीं करता है इसके बाद ना इसमें साउंड आती है ना कुछ कोई फंक्शन नहीं काम करता है इसका मॉडर नंबर है इसका मॉडर नंबर है इसका मॉडर नंबर है स्रॉंड स्पीकर जैड नाव नाइन जिरो सिक्स इस चलो इसको पहले देखते हैं इसमें सबसे पहले ही सारे स्क्रूज ओपन कर लेने और इसमें से भी एक यहां पर वाला एक यह और एक यह और यह और कि इस अधर यह ओपन करेंगे यह वारा सिस्टम ओपन हो जाएगा यह ओपन कर लिया इसके बाद हम इसमें चैक करेंगे सप्लाई है यह हमने यह ग्राउंट लगाई इस पर चैक करते हैं मीटर पर तो यहां पर देख रहे हैं यहां पर इस कनेक्टर पर प्राउंट प्राउंट और यह हाई वोल्टेज है ठीक है इसकी जो है स्टार्टिंग की टू पिंस यह पहली वाली जो है वोल्ट की है और दूसरी ट्राउंट की है और यह हाई वोल्ट की है एक एक सब्सक्राइब टशेकर करतें सप्लेइ से आ रहा है इसकी तो इसको ओपन करके चेक करते हैं तो उने इसकी सप्लेइ ओपन करके चेक किया तो इसकी एक यह आई सी खराब दिली सप्लेइ में यह वाली इसका नंबर है कि का नंबर है पिच्चा सी साट आयार जैड यह इसी फटी हुए है और इसकी वे से दो सप्लाइएं नहीं बन रही है जो कि फाइव वोल्ट और ट्वेल वोल्ट बनती हैं तो यह इसी हमने पता करी मार्केट में बार्केट में अवेल वेल नहीं है यह है तो हमने इसका अलग से एक जवाड बनाया है सिके अंदर वर फाच वोल्ट के सप्लाइड लगा है जिससे हमारा सेट यह ओन हो गया तो यह हमने सप्लाइड कि इसके अंदर वर पाच वोल्ड के लिए और यहां हमने इसके connection कर दिए है ठीक है यहां पर जो इसके amplifier की supply है जो sound supply देगा वो supply आ रही है इसके अंदर सिर्फ हमारी 5 watt 12 volt की supply नहीं आ रही है अब आए जाए आए आए अधिकरें 12 और 5 और यहां है एच वी हाई वोल्ट जी supply आ रही है तो हमने इसमें connection किया इसमें ठीक है यह हमारा set on तो हो गया लेकिन अभी इसमें यहां पर देकी रेश्टेंस भी चली हुए इसर और इसके back side में भी हमारी एक आईसी शॉट निकली है यह हमने इसमें से इसी निकाल दी है इसके बाद यह सैट ओन हुगा है वी चलागी दिखाते हैं यह कि यहां रेजिटन चली हुए है टैनों की ठीक है यह हमारी आईसी वर्क कर रही है यह आईसी निकलीस के अंदर से इसका नंबर है टीएस इक्याओन बासट टीएस फाइवन शिक्स टू कि बाकि हम चैक करते हैं तो यह हमारा सैट ओन हो गया है इसका नंबर इंपुट पर है और यहां पर है मैं सप्लाइच कर आता हूं यह और यहां आप यह वोल्ट और यह हमारी आप शुक्ष्ट बॉल्ट जैंप सेक्षिन में जाएं और यह जो रिस्टेंस अमारी जली भी है यहां पर हमारी ट्वल्ट आया है इंपुट आउटपुट पर है ठीक है यहारी है तो हमने एक ऐसी रिमूव करती थी इसको एक बार आगे देखते हैं मैं चला के साउंड आते है कि नहीं कि देखिए फंक्शन ओन तो कर दिया है इसको तोड़ा सा तो गमाने पर बंद हो रहा लेगूं यह हमारा सिस्टम ओन हो गया है और साउंड भी आ गई है यह इसमें हम इसकी अगर फाइव वोल्ट इसको सपले को भी देनी पड़ेगी ताकि इसका फिल्ट बैक मिल सके इसकी वेसे हमारी साउंड नहीं आ रही थी और यह हमारा आप देखिए वाल्यू अप्डाउन करने देखिए तो भी बंद हो रहा था देखिए काम कर रहा है अब हमारे इसमें एक आइसी नहीं चल रही जिससे कि हमारे सेंटर स्पीकर फ्रेंट स्पीकर और फ्रेंट राइट लेफ्ट वाले नहीं चल रहे है तो अब इसके लिए आइसी लगाएंगे और हमारा सेट कंप्ल झाल झाल